हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बेसिक Whipped Cream बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए क्रीम और शुगर ही है इंग्रेडिएंट्स, लेकिन उसके लिए थोड़े बहुत टेक्निक्स है। इस टेक्निक्स में हमारे जो बाउल होता है और ब्लेंडर के ब्लेड्स बहुत ही कूल होना चाहिए, इसीलिए मैंने ब्लेंडर और ब्लेड्स मैंने फ्रीज़र में रख दिया है। आप फ्रीज़र में thirty minutes to one hour रख सकते हो, बहुत ही चिल हो जाना चाहिए, डिपेंड्स ऑन your fridge. और Whipped Cream भी ना आप फ्रीज़ में रख दीजिएगा, एटलीस्ट चिल होना चाहिए, आइस नहीं बनना चाहिए, बस सुपर चिल होना चाहिए। जो बाउल हमने चिल किया है उससे बड़ा बाउल आप ले लीजिएगा, आप कौन सा भी मटेरियल ले सकते हो। और उसमें मैंने आइस क्यूब्स डाल दिया है और उसमें वाटर भी डाल दूँगी और आइसिंग शुगर ले लिया है और ये Whipped Cream ले लिया है। आप Amul fresh whip cream whip cream भी यूज़ कर सकते हो। सो Germany में वो प्रोडक्ट मिलता है तो वो कंपनी का मैंने लिया है। सो, मैंने बाउल में लेके आइस क्यूब्स और वाटर डाल दिया है और मैंने स्टील का बेसन ऊपर रख दिया है। अगर मैक्सिमम हो सके तो स्टील का बेसन ही यूज़ कीजिए, क्योंकि वो कूल बहुत जल्दी ऑब्जर्व करता है। अगर आपके पास स्टील का बेसन ना हो तो आप कढ़ाई भी रख सकते हो, यूज़ कर सकते हो। और मैंने whipping cream डाल दिया है। मैं एक डेजर्ट बनाने वाली हूँ, तो जो whipping cream हम केक पे यूज़ करते हैं उस उससे बहुत desserts भी बना सकते हैं, हम डेजर्ट पे ड्रेसिंग भी कर सकते हैं। इसीलिए मैंने टू बॉक्सेस डाल रही हूँ ताकि जो डेजर्ट मैं बनाऊँगी वो बहुत क्वांटिटी हो, क्योंकि मेरा घर पे घर पे सबका फेवरेट है। वो डेजर्ट मैं अपने अगले वीडियो में शेयर करूँगी। सो, मैंने whipping cream ले लिया है और ब्लेंड करना शुरू कर दिया है अपने कूल ब्लेड से। और स्टार्टिंग ना आप थोड़ा स्लो वन पे ही रख के कीजिएगा ब्लेंडिंग, बीटर बीट कीजिए। और ये थोड़ा ऊपर गिर रहा है तो इसका ढक्कन ही है ये ब्लेंड ब्लेंड करने के लिए एक स्पेशल बाउल मैंने ख़रीदा है तो वो मैं यूज़ कर रही हूँ ताकि वो मेरे ऊपर आके ना गिरे, तो इसीलिए मैंने यूज़ कर रही हूँ। और आप टू मिनट वन मिनट के लिए थोड़ा स्लो पे करिए, उसके बाद आप फुल स्पीड रख सकते हो ब्लेंडिंग के लिए। और पाउडर शुगर कर लीजिए, आइसिंग शुगर भी आपको बाहर से मिल जा सकता है, और या नॉर्मल शुगर भी आप पाउडर मिक्सी में you know jar डाल के पाउडर बना लीजिएगा और वो इवेंचुअली होने डाल के आप मार सकते हो, बीट कर सकते हो, बीटना बीट करना चाहिए। और और शुगर का क्वांटिटी ऐसे कुछ नहीं है, it depends on your taste. So अगर आप शुगर कम डालना चाहते हो तो आइसिंग में तो आइसिंग शुगर तो कम डाल सकते हो, आपको whipping cream में उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो थोड़े लोग शुगर भी नहीं डालते हैं, बट थोड़ा तो स्वीट होना चाहिए, क्रीम है। तो उसके बाद अच्छे से ब्लेंड कीजिएगा। और ब्लेंडर के लिए ना ये वाला ब्लेंडर ही बेस्ट है। आ, आपके पास मार्केट में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ब्लेंडर्स आ रहे हैं जिसे आप थ्री इन वन आ रहे हैं वो जो कि वेजिटेबल्स भी कट सक कट कर सकते हो लस्सी बना सकते हो ब्ला ब्ला। लेकिन अगर आपको रियल ब्लेंडर लेना हो तो ना ऐसे मत कीजिए थ्री इन वन ऐसे स्पेशल ऑफर्स पे ना जाइए वो बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा। वो आपको you know whipping cream बनाने के लिए ऐसे क्रीम्स you know जो बहुत आ, बहुत अच्छा क्वालिटी वाला होना चाहिए तो उस three in one type blenders या you know लंबे वाले आ रहे हैं वो बेकार है वो यूज़ मत कीजिए वो मत खरीदिए अपने पैसे। I know it's वो कॉस्ट थोड़ा सा कम है लेकिन ये आपको ख़राब नहीं होगा। आ, मैं वन वन ईयर से यूज़ कर रही हूँ। आपको ये लेना हो तो यही लीजिएगा वो आपका पक्का ख़राब हो जाएगा। क्योंकि मैंने ऑलरेडी वो थ्री टाइम्स ख़रीदा है और थ्री टाइम्स रिटर्न भी कर दिया है। थैंकफुली वो हम रिटर्न कर रिटर्न यहाँ पे थोड़ा इजी है डायरेक्ट शॉप में जाके ख़रीदेंगे तो। तो तो मैंने उसका ढक्कन ना निकाल दिया है क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि ये कैसे ब्लेंड हो रहा था। तो इसीलिए मैंने उसका ढक्कन निकाल के आपके लिए विदाउट ढक्कन दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा हो गया मेरा whipping cream. और मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में ना आपको डेजर्ट शेयर करूँगी जो कि मेरा favourite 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 cream dessert है। और वे आ, मेरे को ये फाइव टू टेन मिनट्स के अंदर ही बन गया whipping cream. सो देखिए फाइव टू टेन मिनट्स में डेजर्ट भी जस्ट ऐसे हो जाएगा। तो नेक्स्ट मेरे नेक्स्ट वीडियो में आप ज़रूर आके देखिए कि आसान वाला डेजर्ट आप कैसे बना सकते हो whipping cream से। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में उस डेजर्ट के साथ। और ये रहा मेरा परफेक्ट whipping cream, ये देखिए आप ज़रूर लाइक कीजिए। बाय।